हालो एप्रेवर बग्रकुदेशनल आज हम पढ़ने वाले हैं इंवारिमेंटर स्लाइस लास्तर से 50 चैप्टर जिसका नाम है क्योरिंग फॉर्ड फॉर नीडे इविविंस क्योरिंग का मतलब होता है ध्यान लगना है ना और नीडे इविंस मतलब कि जरूरत मनलोग ठीक है इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि किस तरी किस है जो नीडे इविंस है जो अपना काम खुझ से नहीं कर सकते हैं यह को जरूरत है किसी की उनकी किस तरह से देखाल कर सकते हैं चली पढ़ते हैं सुसाइटी की बात करको सुसाइटी क्या होता है सुसाइटी होता है इस समाज तो एक समाज जो होता है वह अलगे तरह के लोग से मिलकर बनता है है ना हाट तरह के लोग समें होते हैं हम समाद में मिलकर रहते हैं, तो समाद में रहने से क्या होता है, हमत्रे की सिवराइं में मिलती है, और सुरक्षित हम एसुस करते हैं, तो समाद में रहते हैं, हम एक्टी की जिम्मेदारी हैं, इनकी दूसरों के बारे में सोचें, उनका थायन रखें, अगर किसी को जरूरत है, तो उनकी फैप करें, विए उनका रहते हैं, एसे लोगों की हमें मदद करनी चाहिए, उनको हमारी हैट की जरूरत होती है, तो उनके ब्रति हमें एक सेवा भाव इंतिया भाव दिखाना चाहिए और उनकी मदद हमेशा करने चाहिए यह एक जिम्मेदार और एक अच्छा नागरिक होने के नाते हैं यहार आजमे की जिम्मेदार है कि वह इन चीजों का ध्यान रखे आप करते हैं और पीपल की बात अब बोड़े कौन होते हैं हर व्यक्ति अब सब को पता है कि हार व्यक्ति पोड़ा होता है 정이 काम किक से करवा稍न 순का है नहीं कर वात he क्योंकि वह साथ साथ मुझा साथ का, ना, तो उम्र के साथ सब बहुत सारी ऐसी कमजोर हैं, जो शरीर में आ जाती हैं, आखे कमजोर हो जाती हैं, साथ यसाथ ठीक से सुन नहीं पाते हैं, और अपना कोई भी काम प्रॉपरिल्टी से नहीं कर पाते हैं, यह पाते हैं, जो भी काम पाते हैं, जो भी चाने हो, जो भी को मंगाते हैं, जो गाहों के लिया कर सकते हैं, येसमेट छोल और पीपल्स फोहेट to remove headache अगर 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 गुल्मेडदादी है या फिर नाना नानी है या फिर आर आरे पिता बुजल हो गई है तो उनके सर में कभी अगर दर्द होता है तो हम उनको मिसाज कर सकते हैं सर में यूजित कि उनको सरदर्द में उनको तरीके से मैनेच रखे भी रख सकते हो जिसे कि जरूरत के टाइप पर उनको आराभ से मिल जाहे है लिसन टू ग्रेट उनकी बातों को धांट से सुनना चाहिए लीकार कारेट के रहाेब कि अच्छा महातना समय हों एक अधरो कि हम को मैं अधर्ट से अधर बिखाने एक हां धान के इनदर इस टाइम पर आप देखते हैं कि कोई बुढ़ा व्यक्ति या बुड़ी लीडी कोई खड़ी हुई था बस में और आप सीज पर बैटने हो तो आपको शीज चोड़ देनी चाहिए और बैटने के लिए बोलना चाहिए तो बहुत सरे तरीके हैं जिसे अपनी बुजर्बों क कि देखाव कर सकते हैं उनका अच्छे से रख सकते हैं उनको अच्छा मैसुस करा सकते हैं इस दोर पर है ना हो और शीक होता है अब सीफ पीपर से पोला आते हैं अब सीखनेस बिमारे एक ऐसी कंडिशन होचाटी इसमें शरीप कमजोर हो जाता है अब अपने काम नहीं कर सब्सक्राइब करते हैं तो अपने सब्सक्राइब करते हैं किस तरह की बिमारी है कई असा होते हैं कि दवाई लेने की बात कुछ दिन में ठीक हो जाते हैं और अपने मैसेज किया हैं कि आपकी परिवार में कई बार ऐसा होता है कि बीमार लोग हो जाते हैं तो उस टाइम पर काम तीक से नहीं कर पाते हैं तो जो एक टी बिमार हो जाता है तो और अपने काम तीक से बने ही कर पाता है अपनी बीमारी के तार है ना, तो कि उनको हमारी थायप के जरूरत होती है, तो उस टाइब पर नहीं बीमार होते है, हमकी में help करनी चाहिए, ठीक है, हाट दरसे, ताकि उनको अच्छा वैसुन से, Hey, who are differently challenged people? अब differently challenged people कूँ होते है Differently challenged people मत्णदब вик्लाम You must have seen people who are unable to see, walk, hear, speak अपनी देखा होगा अपनी आसका इसे होते है कि सुन नहीं पाते है, ठीक से, देख नहीं पाते है, ठीक से चल नहीं पाते है, या पोल नहीं पाते है They are called differently challenged people उनहीं लोग को differently challenged people को भी है तो जीते हैं और सारे काम करते हैं जैसे हम लोग खड़ते हैं और डिफ्रेंट लेकिन अलग दरीके से है ना फर एक्जांपल विकन सब्सक्राइब बड़ तो सुखे लोट रूट सी उस्टानवच लेकिन वो लोग की बोल नहीं सकते हैं तो तरह से क्या करते हैं वो साइन लान्वच का इस्तमाल करते हैं मतलब कि इशारों से अपनी बात को कहते हैं कि अपने सारे करतब निभाते हैं जैसे लोग निभाते हैं तो ऐसे लोग की हमें अपनी तरफ से हल्प करनी चाहिए कि उनका जो जीवल है तो थोड़ा सा एजी हो चाहिए हेल्पिंग गैणी अब किस तरीके से जुरुवत्मन लोग की हम धैप कर सकते हैं विख हई गैट अफशने खिट अफचने अफचनें पर्फ रहो होना कि प्यार का भाव हो होता है शन्दाव रहों दोस्टोर परति है तो जो बात है उनके पति कर दियापने चाहिए और साथ ये साथ उनके पति प्रति एक स्लेअ भाव हो भी देखाना चाहिए ठीक है जाएंब दोस्त बनके हमें उनके साथ बैठना चाहिए और उनको किसी लिए की तरीके से कुश्च करने की कोशिश करने चाहिए नंके साहए बताना चाहिए और उसे भी बातें करनी चाहिए और उनके काम करने यह उनकी मदद के शीए इस तरीके से हमें जाहिए if they need anything from the market buy it for them अगर उनको किसी चीज के जरूरत है तो market से आप उनके लिए लाकर दे सकते हो take them for a walk in the evening शांक के टाइम पर आप उनको walk के लिए लेकी जा सकते हो consider this as a duty to help यह हमारी duty और हमरा करताव है कि हम उनका ध्यान रखे उनकी help किसी लेकी तरिके से कर सके अगर मेरी वीडियो देखना आपको अच्छा लगता है आपके लिए helpful होती है तो please वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें thank you